हेलो बच्चों, कैसे हैं सब? बढ़िया, एकदम मजे में। तो मैं Chintan Desai आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे ये PHYSICS Lecture में। तो बच्चों यहाँ पे शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। तो बच्चों आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज हम डिस्कस करने वाले हैं path of moving charge in a magnetic field. बच्चों किसी मूविंग चार्ज को किसी मैग्नेटिक फील्ड में अगर एंटर करवा दिया जाए तो वो कौन सा पाथ फॉलो करेगा, ठीक है, वो हम यहां पे देखने वाले हैं। जैसे कि अगर मैं बोलूं कि मैं किसी चार्ज को किसी ग्रेविटेशनल फील्ड में, चार्ज नहीं मास बोल देते हैं, चार्ज नहीं मास बोलूंगा, ठीक है, किसी मास को मैं ग्रेविटेशनल फील्ड में अगर मैं उसको एंटर करवाऊं या फिर मोशन में ला दूं तो उसका पाथ क्या बनेगा, ठीक है। जैसे कि मैं perpendicular to the gravitational field उसको एंटर कराऊं तो क्या पाथ बनेगा, पैरेलल टू दी फील्ड में एंटर कराऊं तो क्या पाथ बनेगा, अगर मैं उसको किसी एंगल पे एंटर कराऊं तो क्या बनेगा, यस और नो। तो ऐसे तीन केसेस वहां पे भी थे, वैसे ही यहां पे तीन केसेस हमारे पास यहां भी है। किसी भी फील्ड के अंदर अगर मैं किसी मूविंग चार्ज को एंटर करवा रहा हूं तो उसका पाथ क्या बनने वाला है। जैसे पढ़े थे ना यहाँ पे मोशन इन स्ट्रेट लाइन, वहां पे पढ़े थे मोशन इन स्ट्रेट लाइन पढ़े थे, प्रोजेक्टाइल मोशन भी पढ़े थे, वो सारी चीजें, motion in the vertically upward direction, ठीक है, वो सारी चीजें वहां पे आप पढ़े थे। कहीं ना कहीं वो जो सारी मोशन थी ना वो क्या थी, वो अंडर दी ग्रेविटेशनल फील्ड थी। यस और नो। तो यहां पे भी कुछ ऐसा ही है, हमारे पास ग्रेविटेशनल फील्ड नहीं है लेकिन हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड है। अगर Lecture - 1 में आप पढ़े होंगे, थोड़ा डिटेल में गए होंगे, कॉम्पिटिटिव के बेस पे पढ़े होंगे, तो आपको पता होगा वहां पे Lecture - 1 में कि भाई किसी चार्ज को अगर हम, यस, किसी चार्ज को अगर हम किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर हम दौड़ाए तो क्या होगा उसके साथ, ठीक है। अगर एंटर करवाए पैरेलल टू दी फील्ड तो क्या होगा, अगर एंटर कर परपेंडिकुलर टू दी फील्ड क्या होगा, अगर हम उसको एंटर करा किसी एंगल पे तो उसके साथ क्या होगा। तो सारी चीजें आप वहां पे भी देखे होंगे। अगर ये नहीं पता है तो शायद आप प्रोजेक्टाइल मोशन देखे होंगे, मोशन इन स्ट्रेट लाइन देखे होंगे, motion in vertically upward direction देखे होंगे। तो कहीं ना कहीं वो सारी चीजें क्या है, यही तो है। पाथ बहुत ही मैटर करता है, पाथ इंपॉर्टेंट है उसको समझना, यस सुनो। और यहां पे आज भी हम क्या करने वाले, वही चीजों को समझने वाले हैं, ठीक है। कि अगर, क्योंकि अब तक क्या था, हमारे पास दो ही फील्ड था। देखो सुनो, स्टडी में हमारे पास दो ही फील्ड था, एक था ग्रेविटेशनल फील्ड और उसके रिलेटेड हम मोशन इन स्ट्रेट लाइन पढ़ के आए, motion in, uh, motion in two D मतलब कि जिसको हम बोलते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन, वो भी पढ़ के आए कि पाथ कैसा बनता है, वो सारी चीजें, पैराबोला वगैरह सब कुछ, ठीक है, वो आपको पता है। दूसरा था क्या, ग्रेविटेशनल फील्ड, सॉरी वो तो देख लिया, इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड, ठीक है। तो उसके रिलेटेड आपने शायद कॉम्पिटिटिव में क्वेश्चन सॉल्व किया कि मुझे नहीं पता है, लेकिन शायद आपने सॉल्व किया होगा, ठीक है। तो कि भाई किसी चार्ज को एक फील्ड है ऐसे वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में और यूनिफॉर्म फील्ड है। हाँ, यहां पे एक और चीज, यहां पे हम मैग्नेटिक फील्ड जो भी होगा ना उसको क्या मानेंगे, वो यूनिफॉर्म है।
यहां पे हम सिर्फ यूनिफॉर्म के लिए ये एनालिसिस करेंगे, ठीक है। तो जो भी फील्ड है वो यूनिफॉर्म, मैग्नेटिक फील्ड जो भी है वो यूनिफॉर्म। तो वहां पे भी कुछ आपने ऐसे क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे कि वहां पे भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड है वो यूनिफॉर्म फील्ड है और उसमें मैं किसी एक इलेक्ट्रॉन को मैं अगर ये थीटा एंगल पे एंटर करवाऊं तो क्या होगा, या फिर आपको बोला है कि पैरेलल टू द फील्ड अगर मैं एंटर करूं तो क्या होगा। अगर मैं वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में से और कोई फील्ड ऊपर जा रहा है, मैं इसको नीचे से ऊपर वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में मैं उसको फेंकूं तो क्या होगा उसके साथ। तो सारी चीजें जो भी है मैक्सिमम हाइट अचीव करने का वो सारी चीजें वहां पे आपने शायद देखी होगी। तो ऐसे ही यहां पे हमारे पास ऐसे तीन केस आते हैं, जैसे वहां पे भी थे वैसे यहां पे भी हमारे पास तीन केस है, ठीक है। वैसे सबसे इंपॉर्टेंट जो भी है ना, एक, एक तो आपको पता ही है, एक केस तो आपको पता है कि अगर मैं किसी फील्ड के पैरेलल किसी को एंटर करवाऊं, किसी चार्ज को, तो क्या होगा, ठीक है। अगर एंटी पैरेलल एंटर करवाऊं तो क्या होगा, वो सारी सारी चीजें आपको पता है। मतलब कि केस नंबर वन इजी है, समझ सकते हो, लेकिन केस नंबर टू एंड थ्री वो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पे ना पाथ जो बनने वाला या तो वो हेलिकल बनेगा, या तो वो सर्कुलर बनेगा, या तो वो स्ट्रेट लाइन बनेगा। तीनों में से कोई भी एक पाथ हो सकता है, या तो हेलिकल हो सकता है, या तो सर्कुलर पाथ हो सकता है, या तो स्ट्रेट लाइन हो सकता है। अभी स्ट्रेट लाइन कब होगा वो, वो आपको मैं समझाता हूं, वो आपको पता है, लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं। That is the case number one. इतना इंपॉर्टेंट नहीं है उसको समझना क्योंकि वो आपको पता ही है, तो पता है तो फिर समझने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी समझा देता हूं कि मान लो ये हमारे लिए केस नंबर वन होगा। आज सिर्फ दो ही केस देखेंगे, केस नंबर वन एंड टू। जो हेलिकल वाला है ना उसका अलग से मैं लेक्चर बनाऊंगा, जो कल के लेक्चर में आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आज का जो भी लेक्चर होगा वो सिर्फ circular path and straight line के रिलेटेड होगा। तो पहला जो केस है, छोटा सा केस है। मान लो बच्चों कि अगर मैं चार्ज को, आपको पता है कब वो चार्ज के ऊपर मैग्नेटिक फोर्स नहीं लगेगा और कब वो चार्ज सीधा सीधा चला जाएगा, जब उसको एंटर करवाया जाए either in the direction of magnetic field और in the opposite direction of magnetic field, ठीक है, तभी ये होगा उसके साथ, ठीक है। तो बच्चों मान लो कि या तो मैंने चार्ज को एंटर करवाया in the direction of electric field, बराबर है। तो मान लो कि वो केस ऐसा है कि मान लो कि ये होगा, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड बोल गया, अभी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में घूम रहा हूं, अरे भाई magnetic field, sorry magnetic field. कौन सा फील्ड हम यहां पे लेंगे? यूनिफॉर्म, ठीक है। ध्यान से समझना, यहां पे हम जो भी डिस्कशन वगैरह करेंगे वो रिलेटेड टू द यूनिफॉर्म होगा, ठीक है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो मान लो कि this is the uniform magnetic field whose magnitude is B, uniform है, कांस्टेंट है, पैरेलल लाइन से हमने शो किया है। और मान लो कि मैंने एक चार्ज लिया, एक छोटा सा चार्ज लिया जिसको फील्ड की डायरेक्शन में ही वेलोसिटी प्रोवाइड कर दिया, ठीक है, मतलब कि यही डायरेक्शन में मैंने ये फील्ड में उसको एंटर करवाया, this is the velocity of that particular charge. मान लो कि वो पॉजिटिव चार्ज है, बताइए इसके साथ क्या होगा?
बताइए इसके साथ क्या होगा? तो आपको पता है क्योंकि कोई भी चार्ज को हम अगर मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करवाते हैं तो पहले तो ये देखा जाता है कि वो चार्ज मोशन में है कि नहीं, क्योंकि अगर वो स्टेडी होता तो उसके ऊपर कोई फोर्स नहीं लगता, क्योंकि हमारा जो मैग्नेटिक फोर्स है वो तीन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। एक तो यस मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज, दूसरा, दूसरा velocity of that particular charge, and तीसरा मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी। ठीक है, तीन चीजों के ऊपर वो मैटर करता है और डिपेंड करता है। ठीक है, तो यहां पे जब मैंने देखा ना तो बच्चों मुझे क्या दिखा, यहां पे मैंने देखा भाई ये इसके पास अपना खुद का मैग्नीट्यूड है, साइन वगैरह सब कुछ है, पॉजिटिव चार्ज है, बहुत ही बढ़िया, मतलब कि क्यू तो जीरो नहीं है। क्या इसकी वेलोसिटी जीरो है? नहीं, वेलोसिटी भी जीरो नहीं है क्योंकि मैंने कुछ वेलोसिटी तो प्रोवाइड कर दी है। ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड, भाई मैंने यूनिफॉर्म फील्ड ड्रॉ किया है, फील्ड लाइंस ड्रॉ की है, तो कहीं ना कहीं उसका मैग्नीट्यूड भी जीरो नहीं है। किसका? मैग्नेटिक फील्ड का। यूनिफॉर्म है, कांस्टेंट है, तो वो भी जीरो नहीं है। तो इसका मतलब ये होता है कि तीनों कैटेगरी, तीनों जो क्वांटिटी थी वो तीनों क्वांटिटी तो यहां पे कुछ ना कुछ वैल्यू शो कर रही है, मतलब कि इसके ऊपर लगने वाला मैग्नेटिक फोर्स तो जीरो नहीं होगा ना, जीरो नहीं होगा ना। अरे सर एक चीज आप भूल गए, क्योंकि ये जो मैग्नेटिक फोर्स होता है ना वो चार चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज जाइए प्लेलिस्ट सर्च कीजिए, वहां से वो वीडियो देख लीजिए। <laughs> चलो वो आपकी मर्जी है, देखना है नहीं देखना है। वो क्या है कि बहुत सारे ऐसा बोलते हैं ना लेक्चर में कि अगर आपने ये नहीं देखा है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाए, आई लिंक के ऊपर क्लिक कीजिए, वहां पे लिंक होगी, वहां पे। चलो हमें वो नहीं करना है, ठीक है, आपकी मर्जी है, देखना है तो देख लो, नहीं देखना है नहीं मत देखो, ठीक है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हमने वो लेक्चर में ये जरूर समझाया था कि भाई मैग्नेटिक फोर्स है ना वो चार क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, अगर आपने वो देख, वीडियो नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, हम वापस यहां पे समझा देते हैं कि भाई मैग्नेटिक फोर्स जो भी होता है ना उसका मैग्नीट्यूड कितना होता है, Q V B sine theta. ठीक है, कितना होता है Q V B sine theta, मतलब कि ये मैग्नेटिक फोर्स कहीं ना कहीं क्यू के ऊपर भी डिपेंड करता है, वी के ऊपर भी डिपेंड करता है, बी के ऊपर भी डिपेंड करता है, as well as angle theta के ऊपर भी डिपेंड करता है। बच्चों ये वाला केस ले लो या फिर, या फिर इससे उल्टा वाला केस ले लो, मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड वहीं का वहीं है, वही डायरेक्शन में है, लेकिन मैंने चार्ज को ना उल्टी डायरेक्शन में घुमाया, उल्टी डायरेक्शन में उसको दौड़ाया, मतलब कि मैं इसको ये वाली डायरेक्शन में दौड़ा रहा हूं जिसकी वेलोसिटी वी वेक्टर है। ठीक है, ये है प्लस क्यू और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है वो है बी वेक्टर मान लो। ठीक है, तो ये दो केसेस मेरे पास हैं, एक ये वाला केस, एक ये वाला केस। दोनों केस में ना मैं क्या करने वाला हूं, मैग्नेटिक फोर्स निकालना चाहता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा जो मैग्नेटिक फोर्स, मेरा नहीं, due to this magnetic field whatever the force which is acting on this charge, उसकी बात करें, that is F M Q V B sine theta.
ठीक है। हम ये तीन चीज को तो देख पाते हैं लेकिन ये एंगल भूल जाते हैं, तो इसीलिए एंगल यहाँ पे बहुत ही मैटर करने वाला है, क्योंकि सिर्फ मैग्नेटिक फोर्स क्यू, वी और बी की वजह से जीरो नहीं होता है। जीरो होने के लिए और एक चौथा पैरामीटर भी है जो है थीटा एंगल। और यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे, यहाँ पे दोनों केस में अगर ध्यान दोगे तो यहाँ पे क्योंकि, आ, ये जो थीटा है ना वो किसके बीच का एंगल है, वी एंड बी के बीच का एंगल। आइडियली ये फॉर्मूला क्या है हमारे पास, ये फॉर्मूला जो मैग्नेटिक फोर्स का फॉर्मूला है वेक्टर फॉर्म में वो ये है Q into V vector cross product with B vector. और कहीं ना कहीं हमने ये V vector cross product with B vector को ही लिखा है मैग्नीट्यूड के फॉर्म में V B sine theta, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये थीटा है वो V और B के बीच का एंगल है, और यहाँ पे वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एंगल कितना है बच्चों आपको समझ में आता है, ये वाले केस में जीरो है, तो कहीं ना कहीं ये Q V B sine zero हो जाएगा, और साइन जीरो हो तो जीरो होता है, इसीलिए यहाँ पे कोई मैग्नेटिक फोर्स नहीं लगेगा। मतलब कि magnitude of magnetic force acting on this particular charge is zero, is zero, yes और नो। और बच्चों अगर मुझे ये बात बताओ कि हमारे न्यूटन जी क्या बोले थे, न्यूटन जी का सेकंड लॉ क्या था? नहीं, सेकंड लॉ पे तो नहीं जाएँगे, यहाँ पे एक्सेलरेशन वगैरह नहीं, सॉरी गलती से बोल दिया, एनएलएम टू नहीं एनएलएम वन। एनएलएम वन क्या बोलता है, न्यूटन जी ने क्या बताया था, पहला लॉ क्या था, उन्होंने बताया था कि जब तक किसी मोशन में हो ऐसा बॉडी के ऊपर, या फिर जो स्टेडी हो, रुकी हुई हो ऐसी बॉडी के ऊपर, अगर नेट चार्ज नहीं, सॉरी नेट फोर्स, चार्ज में घूम रहा हूं यार, अगर उसके ऊपर नेट फोर्स जीरो है, मतलब कि जब तक उसके ऊपर कोई फोर्स लगता रहेगा तब तक उसकी मोशन एक्सीलरेशन से होती रहेगी, यस और नो। लेकिन मान लो कि उसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो है, मतलब कि कोई फोर्स नहीं, फोर्स तो लग रहा है, समझना, फोर्स तो लग रहा है लेकिन नेट फोर्स जीरो है, नेट फोर्स जीरो है। जैसे कि कोई बॉडी, भाई किसी के ऊपर फोर्स ना लगे ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना, ये तो पॉसिबल ही नहीं है बाय डिफॉल्ट यार। ये चार्ज है उसके पास भी खुद का मास होगा तो उसके ऊपर तो फोर्स लगने ही वाला है, या सुनो, उसके ऊपर फोर्स लगने ही वाला है क्योंकि उसके पास अपना भी मास है, तो ड्यू टू दैट एमजी तो लगने ही वाला है, यस और नो। लेकिन जो जिस स्थिति में है वहाँ पे अगर उसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स अगर जीरो है तो चाहे वो स्टेडी हो या मोशन में, मतलब कि एक वेलोसिटी से मोशन में हो, वो अपनी उतनी ही वेलोसिटी के साथ आगे बढ़ता रहेगा, और अगर वो स्टेडी है तो वो हमेशा स्टेडी ही रहेगा, यस और नो। मतलब कि उसकी अवस्था में कोई चेंज नहीं आएगा, उसकी अवस्था वही की वही रहेगी, यस और नो। मतलब कि वो अपने पाथ से डेविएट नहीं होगा, यस और नो। मतलब कि अगर वो स्ट्रेट लाइन में जा रहा है, सीधा जा रहा है, तो वो सीधा ही चलता जाएगा, यस और नो, तो उसका पाथ चेंज नहीं होगा।
क्योंकि यहाँ पे उसके ऊपर पाथ को डेविएट करने के लिए या फिर उसकी वेलोसिटी में चेंज लाने के लिए कोई भी फोर्स लग ही नहीं रहा है। वैसे फोर्स तो लग रहे हैं, लेकिन जो भी नेट फोर्स उसके ऊपर लग रहा है वो जीरो है, वो जीरो है। और जो उसको डेविएट कर सकता है वो वाला फोर्स, जो मैग्नेटिक फोर्स है ना, वो जीरो हो गया। वो उसको डेविएट कर सकता था लेकिन उसका मैग्नीट्यूड ही जीरो है। मैग्नीट्यूड जीरो है तो प्रैक्टिकली इसके ऊपर कोई फोर्स नहीं लगेगा, और कोई फोर्स ही नहीं लगेगा तो जिस पाथ के ऊपर वो जा रहा है उसी पाथ को कंटिन्यूअसली फॉलो करेगा। यस और नो? मतलब कि यहां पे मुझे ऐसा दिखेगा कि वो स्ट्रेट लाइन में जा रहा था ना, तो जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी उसी डायरेक्शन को फॉलो करता आगे बढ़ेगा। जब तक ये फील्ड है तब तक यहां पे इसके ऊपर कोई मैग्नेटिक फोर्स नहीं लगने वाला है। यस और नो? मतलब कि फील्ड इसके पाथ को डेविएट नहीं करवा सकती, वो कंटिन्यूअसली स्ट्रेट लाइन को ही फॉलो करेगा। ठीक है, तो there is no change in the direction of that particular path. तो यहां पे मैंने ध्यान से देखा तो यहां पे मुझे क्या दिखा, मैग्नेटिक फोर्स जो उसको डेविएट कर सकता था, जो उसको डेविएट कर सकता वो खुद जीरो हो गया, वो खुद जीरो हो गया। यस और नो? द रेस्ट जो भी बाकी जो फोर्स लग रहे होंगे वो नेट जीरो है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर अगर कोई नेट फोर्स जीरो है तो इसका मतलब यह होगा कि जो अवस्था में है उसी को वो फॉलो करेगा, उसी को कंटिन्यूअसली फॉलो करता रहेगा। ठीक है, तो कहीं ना कहीं मैं इसको ये बोलूंगा कि हाँ, जिस लाइन में वो आगे बढ़ रहा है वही लाइन पे वो आगे बढ़ता रहेगा। ठीक है, वही लाइन में वो आगे बढ़ता रहेगा। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? यस और नो? तो कहीं ना कहीं मैं क्या बोलूंगा, यहां पे इसका पाथ क्या बना, स्ट्रेट लाइन। इसका पाथ क्या बना, straight line. It is straight line. Clear है? चलो यहां पे, यहां पे देखेंगे तो फिर वही वाली स्टोरी रिपीट करते हैं, क्यू वी बी, ये जीरो नहीं है, लेकिन एंगल जब मैंने देखा तो मैग्नेटिक फील्ड ये डायरेक्शन में, वेलोसिटी ये डायरेक्शन, दोनों के बीच में एंगल कितना, पाई का, बाई नहीं बोले पाई बोले, तो ये हो गया साइन पाई, मतलब कि मैं 180 लिख दूं। साइन 180 क्या होता है, वो भी जीरो होता है, मतलब कि यहां पे उसको डेविएट हो सकता था अपने पाथ से, लेकिन वो डेविएट करने वाला जो फोर्स है ना, वो मैग्नेटिक फोर्स, क्योंकि वो किसी फील्ड में से पास हो रहा है, सोचो ना, किसी फील्ड में से वो पास हो रहा है, किसी फील्ड में से वो पास हो रहा है, तो वो फील्ड उसके ऊपर चाहे तो फोर्स लगा सकती थी, चाहे तो फोर्स लगा सकती थी, लेकिन उसके भी कुछ रूल्स रेगुलेशन होते हैं भाई। फोर्स लगने के लिए यहां पे भाई उसकी डिपेंडेंसी एंगल के ऊपर है। अगर ये फोर्स जीरो नहीं होता ना तो 100% वो अपने पाथ से डेविएट हो जाता, लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये जो फोर्स है ना, जो फोर्स लग सकता है ड्यू टू दिस फील्ड, देखो मैं बार बार यही हमेशा बोलता हूं कि आप पहले पढ़ो फील्ड इंटेंसिटी, उसके बाद फोर्स के पास जाओ, क्योंकि कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं पहले एग्जिस्टेंस किसका आता है, फील्ड इंटेंसिटी का। अगर फील्ड इंटेंसिटी प्रेजेंट है तो वही इंटेंसिटी कन्वर्ट होती है फोर्स में।
चाहे आप स्टेटिक फोर्स ले लो, मैग्नेटिक फोर्स ले लो, आलू ले लो, कांदा ले लो, ग्रेविटेशनल फोर्स ले लो, सारे फोर्स में यही स्टोरी चलती है। सोचो सोचो, ग्रेविटेशनल फील्ड से समझाऊंगा। सोचो, ये पेन अगर यहां पे है, ध्यान से देखना, कैमरे में दिख रही है ये पेन, ठीक है, ये, ये वाली हाइट पे मैं इसको छोड़ूंगा, कहां जाएगी पेन? नीचे जाएगी ना। कहां जाएगी पेन? नीचे जाएगी। क्यों नीचे गई? क्योंकि उसके ऊपर क्या लगा? ग्रेविटेशनल फोर्स लगा। क्यों ग्रेविटेशनल फोर्स? सर क्यों का मतलब क्या? ग्रेविटेशनल फोर्स तो लगता ही है ना कि मास के ऊपर मास ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लगाएगा तो क्या लगाएगा भाई? नीचे इतनी बड़ी अर्थ है और यहां पे फुद्दू सा मास है, तो कहीं ना कहीं इसको खींच ही लेगा ना। यस नो, ग्रेविटेशनल फोर्स लगा ही लगा। यस और नो? मैं इसको हटा देता हूं, बताओ ये लोकेशन पे क्या है, किसका एग्जिस्टेंस है? सोचो किसका एग्जिस्टेंस है ये लोकेशन पे? भाई क्या है ये लोकेशन में कुछ है, ये जो लोकेशन है ना इसमें कुछ है। क्यों ये ग्रेविटेशनल फोर्स हमें अपना जो अर्थ की ग्रेविटी है उससे दूर चले जाओ, दूर चले जाओ, दूर स्पेस में चले जाओ, क्या वहां पे इतनी ही ग्रेविटी लगेगी? लगेगी कि नहीं लगेगी? वहां तक क्या पहुंचा? मास पहुंचा कि ग्रेविटी पहुंची? सोचो ना, चांद की ग्रेविटी यहां तक पहुंच रही है, तो क्या पहुंचा? उसका फील्ड पहुंचा। तो पहले किसका एग्जिस्टेंस है? फील्ड का एग्जिस्टेंस है। ये वाले पॉइंट पे किसका एग्जिस्टेंस है? फील्ड इंटेंसिटी का एग्जिस्टेंस। वहां पे अगर मास हम यहां पे रखें ना, तो वही इंटेंसिटी कन्वर्ट हो गई फोर्स में और कहीं ना कहीं वो नीचे चली गई। तो ये इंटेंसिटी अगर प्रेजेंट है ना तो फोर्स लग सकता है। इंटेंसिटी होते हैं, सोचो ना, ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल फील्ड ही नहीं होता अर्थ का, तो क्या किसी मास के ऊपर फोर्स लगता? तो किसका एग्जिस्टेंस पहले होता है? फील्ड इंटेंसिटी पहले आती है। किसका एग्जिस्टेंस पहला है? इंटेंसिटी का, उसके बाद फोर्स लगता है। यस और नो? तो फील्ड इंटेंसिटी हर एक जगह पे, हम बोलते हैं ना कि ये ग्रेविटेशनल फील्ड है, ठीक है, इसका ये मैग्नेटिक फील्ड है, तो मैग्नेटिक फील्ड के अंदर वो पार्टिकल है तो उसके ऊपर फोर्स लगेगा, खींचा चलाएगा। यस और नो? तो उसके लिए पहले तो उसका फील्ड एग्जिस्ट होना जरूरी है, फील्ड का एग्जिस्टेंस होना जरूरी है। अरे यार, तो पहले सम, हमेशा ये समझो, पहले ना फील्ड इंटेंसिटी पढ़ो, उसके बाद तो सर सीधा आप समझाते, पहले फील्ड इंटेंसिटी पढ़ाते उसके बाद फोर्स के ऊपर लेके। अरे भाई वो क्या करे कि हमें किसको फॉलो करते हैं? आपने वो टाइटल वाली वो नहीं देखी हमारी जो थंबनेल थी, वो वहां पे क्या लिखा था नीचे, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड NCERT, मतलब कि NCERT में जो ऑर्डर दिया गया वही फॉलो करना पड़ता है हमें। क्या करें, यस और नो? हमारे हाथ बंधे हुए हैं, लेकिन ये समझने की कोशिश करो, पहले फील्ड आता है उसके बाद फोर्स आता है, ठीक है। फील्ड को समझो, फील्ड चाहे तो फोर्स लगा सकती है, यस और नो। अभी फील्ड की चाहत किसके ऊपर डिपेंड करती है वो निकाल लो यहां से, वो समझ लो, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी। फील्ड चाहे तो फोर्स लगा सकती है, लेकिन फील्ड की चाहत किसके ऊपर है? क्यू के ऊपर है, वी के ऊपर है, बी के ऊपर है, एज वेल एज थीटा के ऊपर है। यहां पे सिर्फ क्यू वी बी नहीं, थीटा भी मैटर करता है इसकी चाहत को बदलने में, यस और नो।
जैसे ही आपने एंगल चेंज कर दिया, 180 का डाल दिया, बात खत्म, ये फील्ड की चाहत मिट गई, उसको इसको नहीं खींचना है, इसको नहीं डेविएट करना है, ठीक है, बात खत्म हो गई, क्योंकि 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 ये साइन 180 जीरो हो गया और फील्ड की चाहत साइन थीटा के ऊपर डिपेंडेंट थी। साइन थीटा ना अपनी वैल्यू जीरो बोल दी, मतलब कि फील्ड की चाहत बदल गई, वो इसको डेविएट करना नहीं चाहता है, बात खत्म। तो अभी क्या होगा, अभी ये बंदा ना बेचारा उसके ऊपर कोई फोर्स, ये फील्ड है फिर भी इसके ऊपर फोर्स नहीं लगेगा। क्या बात है, फील्ड है फिर भी फोर्स नहीं लगेगा, फोर्स नहीं लगेगा। ये चाहता तो उसके ऊपर फोर्स लगा के उसको डेविएट कर सकता था, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं सीधा जा रहा हूं, ठीक है, अगर कोई बंदा मुझे यहां से ये वाली डायरेक्शन में कोई फोर्स लगाना नहीं चाहता है तो मैं सीधा ही चलता जाऊंगा, लेकिन मान लो कि मैं ऐसे सीधा जा रहा हूं, किसी बंदे को हड़ी बोलते हैं ना गुजराती में, हड़ी करवानी, हड़ी करवानी इच्छा था, बराबर है, तो किसी को ना ऐसे हड़ी करने की इच्छा हुई, उसने मुझे ये डायरेक्शन में फोर्स लगा, मैं ऐसे जा रहा था, वो मुझे ये डायरेक्शन में भी फोर्स लगा रहा था, तो मेरी मोशन कैसी होगी, ऐसी होगी ना, एंगल पे चला जाऊंगा ना, यस और नो, होगा कि नहीं होगा, होगा, यस और नो। तो सारी चीजें ना फील्ड के ऊपर, चाहत के ऊपर है, और इसकी चाहत ना चार क्वांटिटी के ऊपर डिपेंडेंट है। One is the Q, V, B as well as sine theta. अगर ये चेंज हो गया ना तो हंड्रेड परसेंट चाहकर भी उसके ऊपर फील्ड है। सर चाहकर मतलब चाहत है, चलो समझो ना, यहाँ पे सीधी भाषा में समझो कि साइन जीरो हो जाएगा तो साइन थीटा की वैल्यू अगर जीरो हो गई तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर फोर्स नहीं लगेगा। जो फोर्स इसको डेविएट कर सकता था वो फोर्स नहीं लगा। इसका मतलब कि अकॉर्डिंग टू द एनएलएम वन हम ये बोल सकते हैं कि वो जिस परिस्थिति में से पसार हो रहा है, गुजर रहा है, वही परिस्थिति को वो कंटिन्यू फॉलो करेगा। मतलब कि इसके लिए भी इसका पाथ क्या होगा, स्ट्रेट लाइन। तो ये वाले केस में भी इसका पाथ क्या हो सकता है, स्ट्रेट लाइन हो सकता है, ठीक है। तो ये भी क्या आएगा, स्ट्रेट लाइन ही आएगा, यस और नो। तो कहीं ना कहीं ये पहला पाथ बना, ये पहला पाथ है हमारे लिए कि जो पाथ से हम बोल सकते हैं ये पहला पाथ है हमारे लिए, फर्स्ट पाथ, ठीक है, जो स्ट्रेट लाइन बन सकता है। जो, जो अगर किसी मूविंग चार्ज को आप किसी magnetic field, uniform magnetic field में दौड़ाओ तो आपको ये एक पाथ पॉसिबल है कि मिल सकता है, ठीक है। हम यहां पे सिर्फ वो पॉसिबल तीन पाथ की ही बात करने वाले हैं, उसमें से एक पहला पॉसिबल पाथ है स्ट्रेट लाइन, जो हमने देख लिया। वो कब मिल सकता है, जब आप किसी चार्ज को किसी मैग्नेटिक फील्ड में या तो पैरेलल एंटर करवाओ या तो एंटी पैरेलल एंटर करवाओ, ठीक है, या तो पैरेलल एंटर कराओ या तो एंटी पैरेलल, तब आपको ये स्ट्रेट लाइन मिल सकती है, ठीक है, उसका पाथ स्ट्रेट लाइन मिल सकता है। ये होगा फर्स्ट पाथ। क्लियर है ये वाला पॉइंट? आई होप सो कि आपको क्लियर हुआ होगा। देखो मैं जितना हो सके ना उतना इजीली समझाने की कोशिश करता हूं। आई होप सो कि आपको समझ में आ रहा है, दिमाग में थोड़ा थोड़ा ज्या, ज्या, ज्यादा नहीं बट थोड़ा थोड़ा जा रहा है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा भी जाएगा ना तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा हमारे लिए। बस इतना समझो कि जब हम पैरेलल एंटी पैरेलल हम इसको दौड़ाएंगे मैग्नेटिक फील्ड में तो हमेशा उसका पाथ कौन सा होगा, स्ट्रेट लाइन होगा, ठीक है। हमेशा उसका पाथ कौन सा होगा, स्ट्रेट लाइन होगा। क्लियर है पॉइंट? चलिए तो दूसरा पाथ देखते हैं। दूसरा पाथ, सेकंड पाथ, जो है सर्कुलर पाथ। ठीक है, आइए देखते हैं सर्कुलर पाथ कब मिलता है। ये होगा केस नंबर वन। अभी दूसरा केस देखते हैं सर्कुलर पाथ। चलो देखते हैं सर्कुलर पाथ कब मिलता है हमें। आओ बच्चों ध्यान से देखते जाओ। Number two, circular path. Circular path, यहां पे मैं हेडिंग लगाना भूल गया था, वहां पे यहां पे लगा सर्कुलर पाथ। बच्चों किसी चार्ज की वजह से सर्कुलर पाथ, किसी चार्ज को अगर मैं magnetic field, sorry uniform magnetic field में अगर दौड़ाऊं तो उसका पाथ सर्कुलर कब बनेगा, कब वो पूरा सर्कल बनेगा, आइए देखते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं। मान लो बच्चों यहां पे ना थोड़ा फील्ड ना मैं चेंज करता हूं। अब तक ना फील्ड मैंने एक्स डायरेक्शन में लिया था, अभी ना मैं उसको जेड डायरेक्शन में फील्ड दिखाना चाहता हूं। ठीक है, तो ये जो फील्ड है ना वो जेड डायरेक्शन में है, ऐसा अज्यूम कर लो। ठीक है, तो ये एक यूनिफॉर्म फील्ड है, पैरेलल लाइंस है एंड इनसाइड, इसकी डायरेक्शन क्या है, इनसाइड है। ठीक है, ये इनसाइड डायरेक्शन में है, ऐसा एक फील्ड है, यूनिफॉर्म फील्ड है। ठीक है, अभी समझो यहां पे सोचो कि अगर मैं किसी चार्ज को यहां पे किसी वेलोसिटी से अंदर एंटर करवाऊं तो मेरे पास कितनी पॉसिबिलिटी बनेगी। देखो यहां पे दो पॉसिबिलिटी बनेगी। पहली पॉसिबिलिटी जो हमने देख ली, सॉरी वो अलग है, यहां की बात करते हैं। यहां पे मेरे पास दो पॉसिबिलिटी बनेगी, या तो मैं ये मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर उसको वेलोसिटी दूं, या तो किसी एंगल पे उसको वेलोसिटी दूं। ठीक है, या तो मैं ये मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर, एग्जैक्टली परपेंडिकुलर में इसको वेलोसिटी दूं, या फिर मैं क्या करूं, किसी एंगल के ऊपर मैं वेलोसिटी दूं। यस और नो, किसी एंगल के ऊपर, मतलब मैग्नेटिक फील्ड से किसी एंगल के ऊपर मैं वेलोसिटी दूं। देखो जब भी आप ध्यान से समझना, ये वाला केस जो है सर्कुलर पाथ तब मिलेगा जब भी आप किसी चार्ज को, किसी चार्ज को मैग्नेटिक फील्ड के परफेक्टली परपेंडिकुलर वेलोसिटी प्रोवाइड करो। जब भी किसी चार्ज को मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर वेलोसिटी देके आप दौड़ाना स्टार्ट करोगे तो हमेशा उसका पाथ क्या बनेगा, सर्कुलर बनेगा। और अगर आपने उसको किसी एंगल पे दौड़ाना स्टार्ट किया तो उसका पाथ हमेशा क्या बनेगा, हेलिकल बनेगा। यस और नो, हेलिकल बनेगा। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना दोनों केस ना, ये आज, आज सिर्फ सर्कुलर पाथ देखेंगे, कल के लेक्चर में ना हम यहां पे हेलिकल पाथ भी देख लेंगे। ठीक है, चलो ध्यान से देखना। मान लो कि मेरे पास एक चार्ज यहां पे है, मान लो ये मेरा एक चार्ज है प्लस क्यू, पॉजिटिव चार्ज ले रहा हूं प्लस क्यू, और मैंने क्या किया, क्योंकि ये डायरेक्शन में, जेड डायरेक्शन में इनसाइड मेरे पास एक Uniform Magnetic Field है, मैंने इसी, इसी फील्ड के परपेंडिकुलर मैंने इस चार्ज को वेलोसिटी दे दी। मैंने क्या किया, परपेंडिकुलर इसको वेलोसिटी दे दी। ठीक है, एग्जैक्टली परपेंडिकुलर मैंने वेलोसिटी दे दी। मान लो कि मैंने एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी दे दी, क्योंकि जेड का परपेंडिकुलर क्या होता है, एक्स ना, ठीक है। तो मैंने क्या किया, एक्स डायरेक्शन, ऐसा नहीं है आप वाई डायरेक्शन में भी दे सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पाथ उस, उस तरह बनेगा, ले-, लेकिन जो भी वेलोसिटी देते हो वो किसी एंगल पे नहीं, एग्जैक्टली 90 डिग्री पे दो, ठीक है। मतलब कि 0 से 90 के बीच का एंगल मत पसंद करो, 0 तो पसंद करना ही नहीं है ना, उसका तो केस दे लिया, ले लिया हमने कि जब भी 0 एंगल देते हैं तो स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, ठीक है। हमने क्या देखना है अभी, अभी या तो 0 से लेकर 90 के बीच का एक एंगल या फिर परफेक्टली 90 डिग्री, ठीक है। तो यहां पे हम देखने वाले परफेक्टली 90 डिग्री वाला केस, ठीक है। फिर देखेंगे 0 से 90 के बीच में क्या होता है, हेलिकल कैसे बनता है, वो सारी चीजें नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है, कल के लेक्चर में। चलो, तो यहां पे देखो, मैंने मान लो कि एग्जैक्टली 90 डिग्री पे मैंने इसको वेलोसिटी दी, किसके, किसके साथ 90 डिग्री पे, ये फील्ड के साथ 90 डिग्री है ना, ये फील्ड इनसाइड है और मैंने एक्स डायरेक्शन में दे दी, जरूरी नहीं है आप वाई डायरेक्शन में भी दे सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन 90 पे होना चाहिए, ठीक है, परफेक्टली 90 होना चाहिए। तो यहां पे देखो अभी होगा क्या, यहां पे होगा क्या, ये चार्ज के साथ क्या होगा, देखो पहले तो मैं ये वाले लोकेशन पे जब मैंने इसको ये 90 परफेक्टली 90 डिग्री पे फील्ड के एग्जैक्टली परपेंडिकुलर जब मैंने इसको वेलोसिटी दे दी, तब यहां पे फोर्स कहां लगेगा, मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स कहां लगेगा? क्या मैग्नेटिक फोर्स की चाहत है, ये फील्ड की चाहत है कि वो इसके ऊपर फोर्स लगाए? जी हां है, है, क्योंकि फील्ड किसके ऊपर डिपेंड करता है, हमें पता है फील्ड चार क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड करेगा, Q, V, B and sine theta, क्योंकि यहां पे थीटा कितना है 90 डिग्री, तो साइन 90 तो 1 हो गया, मतलब कि ये तो मैक्सिमम पॉसिबल फोर्स दे सकता है। अगर फील्ड की चाहत है तो मैक्सिमम वैल्यू का फोर्स दे सकता है, तो चाहत तो है इसको फील्ड लगाने की, सॉरी फोर्स लगाने की, ठीक है। तो अभी ये देखते हैं कि वो डायरेक्शन कौन सी होगी फोर्स की, ध्यान से देखना, ये वाले लोकेशन के ऊपर डायरेक्शन कौन सी होगी, ध्यान से देखना, ये वाले लोकेशन के ऊपर डायरेक्शन कौन सी होगी, ध्यान से देखना। वेलोसिटी यहां पे मैं कैसे निकालूं, डायरेक्शन कैसे निकाल सकता हूं फोर्स की, डायरेक्शन कैसे, राइट हैंड पाम रूल, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज है तो राइट हैंड को उठाओ, ठीक है। वेलोसिटी की डायरेक्शन में क्या करना है आपको, वेलोसिटी की डायरेक्शन में आपका थंब पॉइंट करना है, ठीक है, मैंने कर दिया। चलो उंगलियों को फील्ड की डायरेक्शन में, फील्ड इनसाइड है तो मैंने उंगलियों को फील्ड की डायरेक्शन में यहाँ पॉइंट आउट कर दिया। अभी देखो ध्यान से देखो, ये जो मेरी पाम है वो कहां पे पॉइंट आउट कर रही है, ऊपर की डायरेक्शन में, ऊपर की डायरेक्शन। तो इसके ऊपर फोर्स जो भी मैग्नेटिक फोर्स ये वाले लोकेशन पे कहां पे लगेगा, ये वाले लोकेशन पे ऊपर की डायरेक्शन में लगेगा। ये होगा मैग्नेटिक फोर्स, है कि नहीं, ये होगा मैग्नेटिक फोर्स। थोड़ा देख लेते हैं यहाँ पे, क्लियर है ना, विजिबल, ओके। चलो ये वाली डायरेक्शन में फोर्स लगा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सोचो बच्चों, एक तो इसको ये डायरेक्शन में वेलोसिटी है और दूसरा एक फोर्स लगा ये डायरेक्शन में, तो इसकी मोशन कहां हो सकती है? क्या ये सीधा ऊपर जाएगा? नहीं। क्या सीधा वी की डायरेक्शन में जाएगा? नहीं। कहां जाएगा? ये दोनों के बीच में, ये दोनों के बीच में जाएगा कि नहीं जाएगा? क्योंकि यहां पे भी एक फोर्स लग रहा है जिसकी वजह से इसको एक्सीलरेशन मिलेगा, है कि नहीं? और यहां पे ये डायरेक्शन में ऑलरेडी इसके पास एक टेंजेंशियल वेलोसिटी है, मैं क्या बोला, टेंजेंशियल वेलोसिटी है, है कि नहीं? तो कहीं ना कहीं इन दोनों की वजह से इसकी जो मोशन होगी ना वो इन दोनों के बीच में होगी, वो अभी ये पाथ से डेविएट हो जाएगा, ये सीधा नहीं जा पाएगा, क्योंकि ये डायरेक्शन उसके पास ऑलरेडी वेलोसिटी, ये डायरेक्शन में फोर्स लगा तो थोड़ा सा डेविएट होकर ये वाली डायरेक्शन में आगे बढ़ जाएगा, है कि नहीं? तो कहीं ना कहीं ये आगे बढ़ेगा ये वाली डायरेक्शन, टुक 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 टुक, ठीक है। चलो यहां पे आया, मान लो यहां पे पहुंचा, ठीक है, यहां पे पहुंचा। अभी वापस यहां पे देखते हैं, ठीक है, वो अपने अपने पाथ से क्या हो गया, डेविएट हो गया, क्योंकि उसको सेंटर की ओर फोर्स लग रहा था, है कि नहीं? क्लियर हुआ इतना पॉइंट? चलिए अभी यहां पे देखो, मान लो अभी वो यहां पे पहुंचा, ठीक है, यहां पे चार्ज को लगा दिए, यहां से अभी यहां पे पहुंचा, ठीक है। अभी देखें, अभी इसके पास वेलोसिटी कौन सी डायरेक्शन में, तो टेंजेंशियल डायरेक्शन में, मतलब कि ये डायरेक्शन में इसके पास वेलोसिटी है, कौन सी डायरेक्शन में, ये वाली डायरेक्शन में उसके पास वेलोसिटी है, सही है। चलो अभी देखो ये वाली डायरेक्शन में वेलोसिटी है, फील्ड कहां पे है, देखो ध्यान से, थंब को वेलोसिटी की डायरेक्शन में रखो, उंगलियों को इनसाइड, मतलब कि इनसाइड दिस बोर्ड, ऐसे पॉइंट आउट करो तो इसको फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लगेगा, फोर्स ये डायरेक्शन में लगेगा, है कि नहीं? तो फोर्स यहां पे इसको ये डायरेक्शन में लगेगा, तो this is the direction of magnetic force. अभी देखो क्योंकि मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन भी चेंज हुई, तो कहीं ना कहीं अभी और डेविएट होके इसका पाथ अभी क्या बन सकता है, टुक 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 टुक, है कि नहीं? वो तेरी, ये तो कुछ समझ में आ रहा है क्या आपको? जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे ना तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं वो तेरी, ये तो सर्कल बना देगा, ये तो सर्कल बना देगा। इसको आगे बढ़ाते जाओ ना, इसको आगे बढ़ाते जाओ, जैसे कि यहां पे पहुंचा, अरे यहां पे पहुंचा, कहां पहुंचा, इधर पहुंचा, देख लो इधर, जब इधर पहुंचा होगा डेविएट होते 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 यहां पे पहुंचा, तो इसको वेलोसिटी कौन सी डायरेक्शन में होगी, टेंजेंशियल डायरेक्शन में, तो ये डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी होगी। और क्योंकि ये डायरेक्शन में अगर आप निकालने जाओगे, हाँ देखो थंब कहां पे, वेलोसिटी की डायरेक्शन में, उंगलियां इनसाइड दिस बॉल, तो पाम ने कौन सी डायरेक्शन को पॉइंट आउट किया, ये डायरेक्शन को, मतलब कि इसके ऊपर जो फोर्स लगेगा ना, वो फोर्स ये डायरेक्शन में लगेगा। वो तेरी यार, ये देखो ना, मतलब कि एवरी टाइम कोई भी एक लोकेशन पकड़ लो, फोर्स कहीं ना कहीं किसी एक वर्चुअल सेंटर की ओर लग रहा है, किसी एक वर्चुअल सेंटर की ओर लग। अरे यहां पे देख लो, जब वो घूमता घूमता यहां पे आएगा ना, जब वो घूमता घूमता यहां पे आएगा, तो यहां पे उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी, ये वाली, ठीक है। अभी इसके डायरेक्शन से के हिसाब से देखो, ये डायरेक्शन में क्या है, ये डायरेक्शन में थंब, और हमारा जो फिंगर है वो कौन सी डायरेक्शन, इनसाइड दिस बॉर्ड। तो देखो पाम ने कौन सी डायरेक्शन बताई, वो तेरी पाम ने तो ये वाली डायरेक्शन बताई, ठीक है। तो ये डायरेक्शन में उसको यहां पे मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। तो कहीं ना कहीं ये तो मुझे ये दिख रहा है कि भाई ये तो सर्कल बन गया, ये सर्कुलर पाथ बन गया। ये सुनो, कहीं ना कहीं एवरीवेयर जहां पे भी देखोगे जो वेलोसिटी होगी ना, वो वेलोसिटी टेंजेंशियल डायरेक्शन में होगी, और जो फोर्स लगेगा ना मैग्नेटिक फोर्स, वो फोर्स हमेशा टुवर्ड्स द वर्चुअल, किसी एक वर्चुअल सेंटर को यहां पे इमेजिन कर लो, वो वर्चुअल सेंटर की ओर लगेगा। यस और नो? क्योंकि यहां पे तीनों पैर सॉरी परपेंडिकुलर है, तीनों परपेंडिकुलर है। शोले का डायलॉग आ गया, शोले, हाँ कितने आदमी थे, तीनों की तीनों खाली हाथ। चल, चलो ना यार, कहां पे हम मूवी में, अरे यार ये कहां पे घूम रहा हूं। हाँ, तो यहां पे मुझे क्या दिखा, यहां पे मुझे ये दिखा कि एक तो velocity perpendicular to the field है, और जो फोर्स लग रहा है ना वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लग रहा है, और जिस फोर्स को मैं देख रहा हूं यहां पे वो कहीं ना कहीं एक वर्चुअल सेंटर की ओर लग रहा है। क्या मैं इसको सर्कुलर मोशन के हिसाब से सेंट्रीपिटल फोर्स बोल सकता हूं? भाई सेंट्रीपिटल, सेंटर की ओर लगने वाला फोर्स, सर्कुलर मोशन पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे? तो वहां पे जो फोर्स लगता था ना, शायद पढ़े होंगे, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है ये। ऐसा फोर्स जो किसी सर्कुलर मोशन कर रहे ऑब्जेक्ट के ऊपर सेंटर की ओर लगता है उसको सेंट्रीपिटल फोर्स बोला जाता है, है कि नहीं? यस और नो? तो कहीं ना कहीं ये जो मैग्नेटिक फोर्स है, क्या कहीं ना कहीं ये सेंट्रीपिटल फोर्स तो नहीं है, है कि नहीं? हाँ, अगर वो सेंट्रीपिटल फोर्स है तो कहीं ना कहीं सेंटर की ओर एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी लगाता होगा, है कि नहीं? तो क्या यहां पे ये तो मोशन हो गए सर्कुलर मोशन, क्योंकि एवरी टाइम मुझे क्या दिखा, एवरी टाइम मुझे यही रियलाइज हुआ कि यार यहां पे फोर्स लगा, फोर्स ये डायरेक्शन में थोड़ा डेविएट हो गया, जैसे यहां पे पहुंचा वहां पे देखा तो भाई वेलोसिटी ये डायरेक्शन में, force perpendicular to this towards the virtual centre, तो कहीं ना कहीं फोर्स ये डायरेक्शन में था इसलिए वो थोड़ा डेविएट हो गया। डेविएट होते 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 देखो इसका जो पाथ था ना वो तो पूरा सर्कल ही बन गया। मतलब कि ये बंदा ना, आप उसको दौड़ाना चाहते सीधा, लेकिन आपकी गलती क्या थी? आपकी गलती ये थी कि भाई आपने उसको वेलोसिटी जो प्रोवाइड की ना वो 90 डिग्री पे, किसके 90 पे? मैग्नेटिक फील्ड के 90 पे प्रोवाइड कर दी, तो बंदा ना एक पर्टिकुलर लूप में अभी घूमता ही रहेगा। यस नो? वो बंदा अभी पर्टिकुलर एक लूप में घूमता रहेगा, उसके साथ कुछ नहीं हो सकता, वो लूप को नहीं निकाल सकता, लूप को तोड़ नहीं सकता, वो सर्कुलर लूप में घूमता जाएगा, घूमता जाएगा, घूमता जाएगा, घूमता जाएगा। यस नो? जैसे कि अगर आपने वाई डायरेक्शन में वेलोसिटी दी तो उसका सर्कुलर पाथ ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा, ऐसे परफेक्ट सर्कल बनेगा, ये परफेक्ट सर्कल बनेगा। यस और नो? कब? जब आप इसको वेलोसिटी मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर दो तब। हुआ पॉइंट क्लियर? पॉइंट क्लियर हुआ? तो ये होगा सर्कुलर पाथ। कब बनता है? जब आप क्या करो, किसी भी चार्ज को किसी मैग्नेटिक फील्ड में आप मैग्नेटिक फील्ड के परफेक्टली परपेंडिकुलर वेलोसिटी दो, तब ये पॉसिबल होता है। यस और नो? जीरो डिग्री वाला केस इसके पहले देखे, ठीक है, अभी हमने देखा 90 डिग्री वाला, उसके बाद देखने वाले 0 से 90 के बीच में अगर कोई एंगल दे तो क्या होता है, ठीक है। उसके बाद बाद में करते हैं, पहले इसके रिलेटेड थोड़े कंपोनेंट्स वगैरह निकाल लेते हैं, क्योंकि अभी हमें पता चल चुका है कि ये तो परफेक्टली एक सर्कल बनेगा। मान लो कि मैंने इसका एजम्पशन भी ले लिया, मान लो कि ये जो सर्कल बना ना वो रेडियस स्मॉल आर वाला था, उसकी जो रेडियस है वो कितनी है, स्मॉल आर। और मुझे अभी इतना तो समझ है कि जब ये यहाँ पे पहुंचेगा तो वा-, वापस वही स्टोरी वापस रिपीट होगी कि वेलोसिटी ये डायरेक्शन में, मैग्नेटिक फोर्स ये डायरेक्शन में डेविएट हो गया, यहाँ पे पहुंचा वेलोसिटी ये डायरेक्शन में, मैग्नेटिक फोर्स ये डायरेक्शन में, यहाँ पे पहुंचा डेविएट हो गया, डेविएट डेविएट, मतलब कि कंटिन्यूअस अभी ये सर्कल सर्कुलर पाथ पे ही घूमता रहेगा, वो कभी भी अपने पाथ को चेंज नहीं कर पाएगा, वो सर्कल ही घूमता रहेगा, ठीक है, सर्कल काटता रहेगा, काटता रहेगा, काटता रहेगा, ठीक है, यही होगा उसके साथ, बेचारे के साथ, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो मैग्नेटिक फोर्स जो लग रहा है ना एवरीवेयर, ऐसा नहीं है कि मैंने जहां जहां लोकेशन बताया वहीं पे सिर्फ मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, वो आपको पता है circular motion everywhere at every places, दर एक प्लेस पर, कोई भी प्लेस ले लो, यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, कोई भी प्लेस के ऊपर आपको ये वेलोसिटी टेंजेंशियल डायरेक्शन में उसके परपेंडिकुलर फोर्स जो भी होगा वो किसी वर्चुअल सेंटर की ओर लगता होगा, मतलब कि वो एक सर्कुलर मोशन ही करता रहेगा, यस ना, एक पूरा सर्कल बनाएगा, ठीक है। क्लियर हुआ ये पॉइंट? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, चलो तो अभी इसके थोड़े कंपोनेंट वगैरह निकाल लेते हैं, क्योंकि अभी हमें ये समझ में आ गया कि भाई ये तो पूरा सर्कल बनाएगा, तो मेरे दिमाग में दो चीजें आती है, मेरे दिमाग में दो चीजें आती है, शायद आपके दिमाग में भी आएगी कि भाई अभी सर्कल बना ही है तो भाई थोड़ा खर्चा हो ही गया है, तो एक काम करते हैं ना, यहाँ पे ये सर्कल की रेडियस वगैरह भी निकाल लेते हैं कि भाई क्या सर्कल की रेडियस कितनी होगी, ठीक है। दूसरी चीज, उसको ये सर्कल कंप्लीट करने में टाइम कितना लगेगा, भाई अभी इतना खर्चा हो चुका है तो दो तीन चीजें यहाँ पे निकाल लेते हैं, क्या प्रॉब्लम है भाई, क्या बुराई है? क्या मैं ये तो आइडेंटिफाई कर पाऊं कि अगर मैं चार्ज को इतनी वेलोसिटी से अगर मैं किसी मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर वेलोसिटी देके अगर घुमाना चाहूं तो कितनी रेडियस के सर्कल में घूमेगा, ठीक है। दूसरी चीज, उसको ये सर्कल कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, एटलीस्ट मैं इतना तो बता पाऊं। इसके लिए अभी हम क्या करने वाले हैं, अभी हम यहां पे दो चीजें निकालने वाले हैं। एक तो what should be the radius of the circular path, जो सिर्फ वेलोसिटी और इतनी थोड़ी बहुत चीजें याद हो तो आप वो निकाल सकते हो। And second thing, second thing क्या होगी, सेकंड थिंग ये होगी कि उसको एक सर्कल कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। तो we are going to calculate this two things, इसका हम अभी फॉर्मूला बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो आओ बना लेते हैं फॉर्मूला, उसमें क्या प्रॉब्लम है। हमें पता है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं ये जो एफ एम है ना, अच्छा ये जो आगे का एनालिसिस है ना, उससे पहले हम थोड़ा एक एजम्पशन ले लेते हैं। मान लो कि ये जो चार्ज है ना, उसके पास चार्ज तो प्लस क्यू है, लेकिन साथ में उसका मास भी कुछ एम है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब भी फोर्स की बात आती है ना, तो फोर्स क्योंकि वो मोशन में है ना, वो स्टेडी तो नहीं है, मोशन में है क्या, इसके अपोजिट डायरेक्शन में कोई फोर्स लगा क्या, नहीं लगा ना, तो कहीं ना कहीं ये मोशन में होगा, तो कहीं ना कहीं उसको सेंटर की ओर एक सेंट्रीपिटल एसिलरेशन लगेगा, और कहीं ना कहीं ये फोर्स को ही मैं एम ए से रिप्रेजेंट कर सकता हूं, ठीक है। ये एन एल एम टू है ना हमना, कि अगर नेट फोर्स जीरो नहीं तो बंदा मोशन में आ गया, और अगर मोशन में है तो इसका मतलब ये होता है कि उसके ऊपर नेट फोर्स जीरो नहीं हुआ, क्या हुआ, एम ए के बराबर हुआ। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मुझे एम ए लिखना पड़ेगा, तो उसके लिए मुझे ये अज्यूम करना पड़ेगा। मान लो कि बच्चों ये जो चार्ज है ना, उसका छोटा सा मास है एम, ये जो मास है वो किसका है, ये स्मॉल एम जो किसका है, ये छोटा सा जो मैंने चार्ज अज्यूम किया जिसको मैं दौड़ाने वाला हूं उसका मास है, ठीक है, अज्यूम कर लेते हैं। तो बच्चों पहले तो मैं ये बोलूंगा कि यहां पे ये जो एफ एम लग रहा है ना, वो मेरे लिए क्या है, अगर आपके लिए बोलूं तो आपके लिए भी वो वही रहेगा, वो एक सेंट्रीपिटल फोर्स है। क्या है? सेंट्रीपिटल फोर्स, सेंटर की ओर पॉइंट आउट होने, एक वर्चुअल सेंटर मान लो कि ये वाला है, this is the virtual centre, ठीक है, मान लो कि ये एक वर्चुअल सेंटर है, उसी की डायरेक्शन में ये फोर्स हमेशा लगेगा, ठीक है, तो मैं इसको सेंट्रीपिटल फोर्स बोलूंगा। तो अगर मैं इसके साथ इसकी कंपेरिजन करना चाहूं तो ये सेंट्रीपिटल फोर्स मैं कितना लिख सकता हूं, क्योंकि ये तो है मेरे लिए एफएम, ठीक है, और यहां पे मैंने एफएम क्या लिखा था ये वाले केस में, क्योंकि मैंने velocity perpendicular to the field provide किया तो थीटा बन गया था 90 डिग्री। चलो लिख लेता हूं वापस, मैंने गलती से रब कर दिया, क्यू वी बी साइन 90, ठीक है, तो ये हो गया कितना साइन 90, तो वन ऑफ द क्यू वी बी के बराबर। तो बच्चों ये हो गया मेरा मैग्नेटिक फोर्स जो एवरीवेयर इसके ऊपर लगने वाला है, ये चार्ज के ऊपर लगने वाला है एफएम, जहां जहां पे मैंने, लेकिन यही एफएम तो मेरे लिए क्या है, सेंट्रीपिटल फोर्स है। यही एफएम मेरे लिए क्या है, सेंट्रीपिटल फोर्स, क्योंकि मैंने देखा कि ये तो सर्कुलर पाथ बना, इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं ये जो एफएम है वही तो क्या है, सेंट्रीपिटल फोर्स है, ठीक है। तो इसको मैं क्या लिखूं, it is nothing but Q V B, मतलब कि एफसी की वैल्यू क्यू वी बी के बराबर आई। अभी एफसी क्या होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स, मजाक मत करो, आपको पता है एम एस सी के बराबर होता है, ठीक है। मान लो कि यही डायरेक्शन में उसको सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी लग रहा है, ठीक है, तो ये एम एस सी के बराबर हुआ। तो यहां पे मैं एसी की वैल्यू क्या लिख सकता हूं, एसी की वैल्यू मैं लिख सकता हूं it is nothing but Q V B divide by M. अभी बच्चों मुझे ये बताओ प्यारे बच्चों, ये एसी क्या होता है, एसी क्या होता है? इलेवन स्टैंडर्ड को याद करो, क्या centripetal acceleration V square by R के बराबर होता है? अरे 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 सर नहीं आया, नहीं आया। अरे भाई eleven standard circular motion, uniform circular motion याद करो, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कितना होता है, वी स्क्वायर बाई आर के बराबर होता है, है कि नहीं? वी स्क्वायर बाई आर के बराबर होता है। तो कहीं ना कहीं मैं इसको क्या लिखूंगा, it is nothing but V square by R, that is equals to Q V B divide by M. अच्छा, एक वी तो एक वी के साथ छम्मा छम्मा हो गया। What I want to find out is value of R. मुझे ये रेडियस निकालनी है ना, मुझे ये रेडियस निकालनी है, हमारे पास जगह है नीचे, तो मैं इसको क्या लिखूंगा, एक वी तो छम्मा छम्मा, बचा क्या V by R, that is equals to Q B by M, सही है। तो यहां से कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं मैं यहां पे लिखता हूं, ठीक है, तो यहां से कहीं ना कहीं हम आर का वैल्यू अगर बनाए या फिर रेसिप्रोकल ले लो तो R by V that is equals to हो जाएगा एम बाई क्यू बी, है कि नहीं? सो यहां से what is the value of R, मतलब कि ये जो सर्कल बना ना उसकी रेडियस कितनी होगी, रेडियस होगी भाई M V upon Q V B के बराबर, ठीक है। तो इतनी रेडियस का पाथ बनेगा। अभी ध्यान से देखोगे तो ये रेडियस किसके ऊपर डिपेंडेंट है, ये जो सर्कल बना ना, ये जो सर्कल बना वो किसके किसके ऊपर डिपेंडेंट है, तो एक तो क्यू वी बी के ऊपर, मतलब कि ये पूरा जो मैग्नीट्यूड है जो सेंटर की ओर लगने वाला है वो फोर्स के ऊपर, उसका मैग्नीट्यूड के ऊपर, दूसरा तो ये जो चार्ज है ना उसके मास के ऊपर, और तीसरा उसकी वेलोसिटी के ऊपर डिपेंडेंट है। यस और नो बच्चों? ध्यान से देखो, ये एमवी है ना, एमवी, ये एमवी है ना, क्या एमवी को मैं मोमेंटम नहीं बोल सकता?
सोचो भाई, लीनियर मोमेंटम होता क्या है? एम वी के बराबर। तो कहीं ना कहीं let this M V is equals to momentum. तो अगर मैं इसको मोमेंटम, जिसको पी वेक्टर से डिनोट किया जाता है, ठीक है, फिर मैं पा-, पी लिखूंगा तो आप बोलोगे सर ये तो पावर लिखा आपने। अरे भाई वो पावर नहीं है, इसको डिफरेंशिएट किया, पावर वेक्टर क्वांटिटी नहीं होती है, यस और नो। ये वेक्टर क्वांटिटी इसीलिए दिखा क्योंकि मैंने आपको ये आइडेंटिफाई करके दिया कि भाई ये एमवी है ना वो मोमेंटम है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मैं इसको क्या लिखूंगा, it is nothing but R is equals to P बटे क्यू वी बी, है कि नहीं। तो एक रिलेशन तो ये भी बन सकता है, एक रिलेशन तो ये भी बन सकता है, मतलब कि ये रेडियस किसके बराबर होती है, मोमेंटम अपॉन क्यू वी बी के बराबर, ठीक है। तो चलो मुझे दो चीजें निकालनी थी, उसमें से पहली चीज तो मुझे मिल चुकी है, that is the radius, radius of this circular path कितनी आई, P अपॉन क्यू वी बी के बराबर। क्लियर है पॉइंट, यस और नो? बहुत ही आसान है भाई, यहां पे लगाए हमने क्या मान लिया, ये जो मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है ना इतने मैग्नीट्यूड का, वही यहां पे सेंटर की ओर लग रहा है। मैंने ऑब्जर्व किया कि भाई एवरीवेयर जो भी मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, it is nothing but acting as a centripetal force. तो मैंने उसी को इसके साथ कंपेयर कर दिया, तो कहीं ना कहीं इलेवन वाला वो सारा कंसेप्ट सर्कुलर मोशन का यहाँ पे लगा दिया कि सेंट्रीपिटल फोर्स कितना होता है एम ए सी के बराबर, और यहाँ से एसी का वैल्यू वगैरह लगाए तो हमें वो रेडियस मिल गई, जितनी रेडियस पे वो घूमेगा, ठीक है। ये हो गई रेडियस की बात। तो रेडियस कितनी बनती है, M V by Q V B, ठीक है। दिमाग में फिट कर दो, बहुत बार हमें ये इंपॉर्टेंट होने वाले, बहुत बार हमें काम आने वाले हैं। रेडियस कितनी रेडियस का पाथ बनेगा इसका, सर्कुलर पाथ कितनी रेडियस का बनेगा, तो M V by Q V B के बराबर, ठीक है। ये हो गया एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट भाई, उसको एक सर्कल कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, तो आइए वो भी निकाल लेते हैं। उसको एक सर्कल कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है, देखते हैं सर्कल टाइम, सर्कल कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। भाई एक सर्कल जब भी कंप्लीट करता है तो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करता है वो, तो भाई टू पाई आर के बराबर, ठीक है, टू पाई आर के बराबर। कितनी वेलोसिटी से, वी वेलोसिटी से, है कि नहीं। तो भाई मैं क्या ये बोल सकता हूं कि ये velocity v is nothing but equal to कितना, कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, टू पाई स्मॉल आर के बराबर, डिवाइड बाय एक सर्कल कंप्लीट करने में लगने वाला टाइम क्या बोला जाता है, कैपिटल टी, टाइम पीरियड, ठीक है। तो ये टाइम पीरियड टी हो गया। तो टी का वैल्यू मुझे यहां पे निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, बाकी की वैल्यू को प्लेस करूंगा, ठीक है। आर कितना है यहां पे, M V by Q V B, M V by Q V B, Q V B divide by V. V ने वी को छम्मा छम्मा कर दिया तो बचा क्या, टू पाई एम। सर ठुल्लू बचा, क्या ठुल्लू बचा भाई, वी भी कैंसिल हुए, और क्या कैंसिल हुआ, कुछ भी नहीं।
डिस्टेंस अपॉन टाइम। भाई वी तो यहीं से कैंसिल हो गया था ना, हम कहीं पे गलती किए क्या? हाँ देखो बहुत ही बड़ी गलती किए, हे राम ये क्या कर दिया। अरे भाई बहुत ही बड़ी गलती की है, यहां से वी वी को कैंसिल किया लेकिन यहां से तो मिटा ही नहीं, यहां से मिटा ही नहीं, ये नहीं आएगा भाई, सॉरी। <laughs> भावनाओं में बह गए और आप लोग कुछ बोलते भी नहीं हो। <laughs> चलो <laughs> सॉरी गलती हो गई। यहां पे वही मैं सोचूं कि यार ये कहां से वी, यहां पे वेलोसिटी से तो डिपेंडेंट नहीं होता, इंडिपेंडेंट होता है। चलो आ जाओ आ जाओ, आ जाओ, हमारा गलती है। देखो भैया ये वी तो यहां से छम्मा छम्मा हो गया था, ये वी छम्मा छम्मा हो गया तो ये बचा V by R Q B by M, reciprocal R by V Q, Q B, V नहीं आता है यहाँ पे, वी कैंसिल हो गया ना, वी कैंसिल हो गया, गलत समझा दिया आपको, यहाँ पे वी कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा, ये वी तो यहाँ पे चलो बरोबर है, ठीक है, तो यहाँ पे क्यू बी होगा। हाँ तो यही मैं समझूं कि या सोचूं कैसे ये हुआ है, हाँ ये क्यू बी होगा, sorry it was my mistake, ठीक है, चलो it was my mistake. So यहां पे v कैंसिल हो गया, ठीक है, v कैंसिल हो गया तो बचा क्या यहाँ पे 2 pi m upon Q B. अब सही है, क्योंकि ना पॉइंट, पॉइंट ये है कि यहां पे लगने वाला टाइम ना कभी भी वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है, इसीलिए मैं समझा कि यार यहाँ पे v कहां से एक्स्ट्रा आ गया, v तो नहीं आना चाहिए ना, क्योंकि v, v तो कैंसिल हो जाता है और टाइम तो नहीं तो डिपेंडेंट हो जाता v का। चलो सही है, अब बरोबर है, यहाँ पे हमारा गलती था, चलो चेंज कर लिया ना यहाँ पे आपने जो लिखा वगैरह होगा वो चेंज कर। सर अभी थोड़ी ना लिखते, लाइव लेक्चर में थोड़ी ना लिखते, अभी तो हम क्या करेंगे लेक्चर को कंप्लीट हो जाने के बाद थोड़ा वेट करेंगे और उसके बाद लिखेंगे, ठीक है, बढ़िया है। चलो तो यहाँ पे हमें टाइम कितना मिला, देखो बच्चों टाइम कितना मिला, टाइम मिला हमें 2 पाई एम अपॉन क्यू बी के बराबर, मतलब कि किसी भी चार्ज को एक पूरा सर्कल कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, 2 पाई एम अपॉन क्यू बी के बराबर, सही है, 2 पाई एम अपॉन क्यू बी के बराबर। ध्यान से देखो, जो मैं समझाना चाहता हूं ध्यान से देखना, क्या ये टाइम वेलोसिटी के ऊपर डिपेंडेंट है क्या? नहीं है, नहीं है, ये वेलोसिटी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। देखो ना 2 पाई एम अपॉन क्यू बी, ये टाइम किसके ऊपर डिपेंडेंट है? मास के ऊपर डिपेंडेंट है, पहली चीज। दूसरा चार्ज के ऊपर डिपेंडेंट है, वेरी गुड। तीसरा मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी के ऊपर डिपेंडेंट है, लेकिन वो वेलोसिटी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। इसका मतलब ये होता है कि किसी चार्ज को आप तेज दौड़ाओ या स्लोली स्लोली दौड़ाओ, दोनों को इक्वल टाइम लगेगा अपना पाथ कंप्लीट करने। मैं क्या बोला, अपना पाथ कंप्लीट करने में, मतलब कि सर हर एक का अलग-अलग पाथ होगा। जी हां, हर एक का अलग-अलग पाथ होगा।
लेकिन उन सभी को किसी ने छोटा पाथ बनाया, किसी ने बड़ा पाथ बनाया, किसी ने और बड़ा पाथ बनाया, तो डिपेंड करेगा पाथ कितना बड़ा होगा, कितना बड़ा सर्कल होगा, वो तो वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड है। देखो आर किसके ऊपर डिपेंडेंट है, वी के ऊपर है कि नहीं? आर का डिपेंडेंसी वेलोसिटी के ऊपर है, मतलब कि जितना ज्यादा वेलोसिटी उतना बड़ा सर्कल बनेगा, यस और नो। लेकिन चाहे वो सर्कल छोटा हो, बड़ा हो या और बड़ा हो, सभी चार्ज को ये सर्कल, एक सर्कल कंप्लीट करने के लिए जो टाइम लगेगा ना, वो हर एक को सेम लगेगा। अगर इसने वन सेकंड लिया तो इसको भी वन सेकंड ही लगेगा, इसको भी वन सेकंड ही लगेगा। या सुनो सर ये कैसे हुआ? अरे भाई आपके सामने है, time period is independent of velocity. मतलब कि चाहे कितनी भी तेजी से दौड़ाओ या स्लोली दौड़ाओ, अगर वो स्लो जाता होगा तो उसका पाथ छोटा बनेगा, अगर वो तेजी से भाग रहा है तो उसका पाथ उतना बड़ा बनेगा, और तेजी से भागा तो उतना बड़ा पाथ बना। लेकिन सर्कल कंप्लीट करने के लिए टाइम सभी को सेम लगेगा। अपना अपना सर्कल कंप्लीट करने के लिए सभी को टाइम सेम लगेगा। यस और नो? मतलब कि जितनी ज्यादा वेलोसिटी उतना बड़ा सर्कल है कि नहीं? जितनी ज्यादा वेलोसिटी उतना बड़ा सर्कल, जितनी छोटी वेलोसिटी उतना छोटा सर्कल। छोटा सर्कल बनेगा तभी तो वो उतने टाइम में वो कंप्लीट कर सकेगा। और जिसके पास वेलोसिटी मतलब ज्यादा तेजी से भाग सकता है तो उसको टाइम इक्वल करने के लिए ज्यादा बड़े पाथ से फॉलो होके आना पड़ेगा, मतलब उसको कंप्लीट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो रेडियस है ना वो तो वेलोसिटी के ऊपर डिपेंडेंट है, है कि नहीं? अरे यार समझो पॉइंट को, समझो। जितनी ज्यादा वेलोसिटी उतना बड़ा पाथ, यस और नो? मतलब कि अगर किसी बंदे के पास ज्यादा तेजी से भाग सकने की क्षमता है तो उसके लिए उसका सर्कुलर पाथ भी यहां पे बड़ा बनेगा, यस और नो? ताकि क्या होगा, यहां पे कोई किसने कम टाइम में अपना सर्कल कंप्लीट किया, किसी ने नहीं, सभी साथ में कंप्लीट करेंगे। यहां पे कछुए को भगाया जाए या खरगोश को भगाया जाए, दोनों को वो पाथ कंप्लीट करने में सेम टाइम लगेगा। इसको बोलते हैं न्याय। मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करता है, किसी के साथ पक्षपात नहीं, इसने इसका पक्ष लिया, इसका कुछ भी नहीं, सबके साथ सेम इक्वल न्याय प्रथा। हाँ, इक्वल न्याय प्रथा मतलब कि अगर वो तेजी से भाग रहा है कोई बात नहीं, किसी को जीतना नहीं है, सभी को एक साथ, अकेले अकेले नहीं आना, एक साथ अव्वल नंबर पे आना है, ठीक है। ये ऐसा करता है, समझ में आया? मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, अगर ज्यादा तेजी से भाग रहा है तो उसका सर्कल बना, बड़ा बना देगा, अगर वो कम तेजी से भाग रहा है, कछुआ है तो भाई उसका सर्कल छोटा बना देगा। भाई तू भी जीतेगा, ये भी जीतेगा, जीतेगा भाई जीतेगा, सभी लोग जीतेंगे यहां पे, क्योंकि सबको सेम टाइम लगने वाला है। कोई भी वेलोसिटी से भागो, जितनी ज्यादा वेलोसिटी उतना पाथ बड़ा बनेगा। यस और नो? बट जो आफ्टर ऑल जो टाइम निकलेगा ना एक सर्कल कंप्लीट करना है, वो तो सबका सेम ही रहेगा, वो सबका सेम ही रहेगा, ठीक है, समझ रहे हो? लेकिन सेम रहेगा, लेकिन उसके लिए आपको ये भी अज्यूम करना पड़ेगा कि यहाँ पे उसका मास हर एक के लिए सेम है, चार्ज हर एक के लिए सेम है, और फील्ड वही है जो यहाँ पे आप किसी एक के लिए यूज कर रहे हो, ठीक है, समझ में आ रही है बात? तो यहाँ पे टाइम पीरियड तब सभी के लिए सेम होगा। तो ये जो पॉइंट था ना जो मैं आपको हाईलाइट करवाना चाहता था, ठीक है, यहीं से गलती पता चली थी मेरी। <laughs> चलो आई बात क्लियर, समझ में आई, ठीक है। अच्छा, और यहीं से ना हमारे पास एक और फ्रीक्वेंसी वाली चीज आ जाती है, क्योंकि टाइम पीरियड का रेसिप्रोकल क्या होता है, फ्रीक्वेंसी होता है, ठीक है। एक सर्कल कंप्लीट करने के लिए जो टाइम लगेगा उसका रेसिप्रोकल लोगे तो हमें क्या बोला जाएगा, इसको फ्रीक्वेंसी बोला जाता है, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, हमें पता है फ्रीक्वेंसी वन अपॉन टाइम पीरियड होती है, और वो कितनी हो जाती है, Q B upon two pi M, ठीक है। तो अगर कोई बार आपको फ्रीक्वेंसी निकालने को बोले तो फ्रीक्वेंसी कितनी आएगी, Q B by two pi M, ठीक है, Q B by two pi M. Clear है, क्लियर है, ठीक है, यहां तक क्लियर हुआ, ठीक है। रेडियस तो वेलोसिटी के ऊपर डिपेंडेंट है, जितनी ज्यादा वेलोसिटी उतना बड़ा पाथ बनेगा। लेकिन अगर टाइम पीरियड की बात करें तो it is independent of velocity, it is independent of velocity, ठीक है। आप आ, कछुए की स्पीड से भगाओ उस चार्ज को या फिर खरगोश की स्पीड से भगाओ, दोनों को, दोनों केस में एक पूरा सर्कल कंप्लीट करने में टाइम हमेशा सेम लगेगा, ठीक है। क्लियर हुआ इतना पॉइंट? तो ये हो गई सर्कुलर पाथ की बात। हमने आज दो पाथ स्टडी की, एक स्ट्रेट लाइन स्टडी की, दूसरा सर्कुलर पाथ स्टडी किया, ठीक है। कल हम हेलिकल पाथ और उसके कंपोनेंट को निकालना चाहते हैं। कई बार ना एक क्वेश्चन छोटा सा आ जाता है कि क्या ये फ्रीक्वेंसी, ध्यान से समझना, क्या ये फ्रीक्वेंसी क्या मोमेंटम के ऊपर डिपेंड करती है, चार्ज के मोमेंटम के ऊपर? सोच के बताओ, क्या ये फ्रीक्वेंसी चार्ज के मोमेंटम के ऊपर डिपेंड करती है? मोमेंटम, मोमेंटम क्या होता है, एमवी। मोमेंटम क्या होता है, एमवी। यहां पे मास तो है लेकिन वेलोसिटी से तो टाइम पीरियड इंडिपेंडेंट है ना, तो फ्रीक्वेंसी भी वेलोसिटी से इंडिपेंडेंट है। अगर मुझे यहां पे एमवी बनाना पड़े तो मुझे वी से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं वो फ्रीक्वेंसी ना वेलोसिटी के ऊपर डिपेंडेंट हो जाएगी, तो ये तो गलत रिलेशन हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए अगर कोई मुझे पूछे कि अगर वो चार्ज को हम मैग्नेटिक फील्ड में दौड़ा रहे और हमने वेलोसिटी प्रोवाइड की परफेक्टली 90 डिग्री पे, किसके, मैग्नेटिक फील्ड के 90 डिग्री पे प्रोवाइड की, तो उसका जो सर्कुलर पाथ बनेगा उसकी जो फ्रीक्वेंसी निकलेगी ना चार्ज की, वो फ्रीक्वेंसी क्या मोमेंटम के ऊपर डिपेंड करती है? No, it is independent of momentum, ठीक है। वो कभी भी मोमेंटम के ऊपर डिपेंड नहीं करेगी, ठीक है। अगर आप डिपेंडेंसी लाने की कोशिश भी करोगे ना तो यहां पे वी से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना पड़ेगा, तो यहां पे आप लिखोगे एम वी को पी, लेकिन यहां पे वेलोसिटी के ऊपर तो डिपेंडेंट हो जाएगा, लेकिन वो डिपेंडेंट नहीं है, वो डिपेंडेंट नहीं है वेलोसिटी के ऊपर। टाइम डिपेंडेंट है तो फ्रीक्वेंसी कैसे होगा, उसका रेसिप्रोकल ही तो है। यस और नो, आई बात समझ में? तो yes, it is independent of momentum, ठीक है। फ्रीक्वेंसी इज इंडिपेंडेंट, लिखना हो तो आप पॉइंट लिख सकते हो, frequency is independent of yes velocity या फिर मोमेंटम बोल दो, मोमेंटम, ठीक है, मोमेंटम। क्लियर है पॉइंट? ठीक है, तो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं बच्चों। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। स्ट्रेट लाइन देखे, सर्कुलर पाथ देखे, आपको अगर हमारा कंटेंट, वही सेंटेंस वापस रिपीट करें, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगता है, हमारी टीचिंग स्किल अच्छी लगती है, तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कर दो। आपकी एक लाइक ना हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ाती है, हमारा एंथुजियाज्म कुछ नया लाने की कोशिश करने वाला वो भी बढ़ाती है, इंप्रूव करती है। तो प्लीज़ आप लाइक बटन को दबा दो। और अगर आपको कंटेंट बहुत ही अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। और आपके जैसे कोई और आपके फ्रेंड्स हैं जो यहाँ पे NCERT पढ़ना चाहते हैं, फ्री में पढ़ना चाहते हैं, यूट्यूब ही है, ओपन है, ओपन सोर्स है, आप कहीं पे भी जाके उसको पढ़ सकते हो। कोई यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वगैरह तो करना नहीं है, कोई रजिस्ट्रेशन फी पे नहीं करनी है, तो आप चाहो तो उनको भी हमारे चैनल शेयर कर सकते हो ताकि वो भी यहाँ से अपना बेनिफिट उठा पाए, ठीक है। और हो सके तो वो बेल आइकन को भी क्लिक कर दो ताकि हमारे जो नए वीडियो आते हैं उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता जाए, ठीक है। तो बच्चों यहां पे हमारा आज का लेक्चर एंड करते हैं। Till that enjoy your day. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye.